दूसरा सवाल यह है कि जब हम रोजगार की बात करते हैं तो रेलेवे को लेकर लोगों के उम्मीद रहते हैं कि रोजगार आएंगे और जब पिछला जर्नल एक्षन था उससे पहले एक तरिके से अप्पी अप्पी एक लाख चौवन हजार लोगों का रोजगार कंप्लीट रुआ हैं एंप्लाइमेंट ओर्रस मिल गए लोगों का रेजिस्ट्रेशन हो गया आगे जॉब में अब उनके ट्रेनिंग के लिए लोग जाने लगे जैसे यह प्रॉसेस कंप्रीट हुआ नेक्स्ट प्रॉसेस चाल हुआ बहुत लंबे समय से सब की डिमांड थी कि इसको एन्वल बनाया जाए एन्वल इसलिए बनाया जाए अगर चार चार पाच पास साल के गैप में आता है तो कई लोगों की एज निकल जाती है उसमें से इसलिए अब एन्वल सिस्टम की तरफ मूव कर रहे हैं जैनुरी में एप्रिल में जून में और ऑक्टोबर में यह चा जो चार बड़े चंक है एलपी टेकनिकल नॉन टेकनिकल और ग्रुप लेवल वन यह जो चार बड़ी कैटेगरीज हैं इन चार बड़ी कैटेगरीज का साल में चार इससे किये गए हैं कि जैनुरी में स्टार्ट करें एक जो एलपी का दूसरा टेकनिकल स्टार्ट करें ए इस प्रोसेस पे सारे की सारे कैंडिडेट्स की डिमांड लंबे टाइम से रही है कि चार-चार साल का जो फेज होता है पांच साल का फेज होता है कई लोग एज बार हो जाते हैं उसमें एक हर साल आपको ऑपरचुनिटी मिलती रहेगी तो सब को ऑपरचुनिटी मिलेगी इस कि इस थिंकिंग के साथ आगे बढ़े है और इसमें भी जितनी रिघार्मेंट थी उससे जधा भी नोटिफाई किया है एक साल की सहाब से जो रिक्वार्मेंट है एक साल की सहाब से अगर जैसे लोको पाइलट का मैटर है कितने लोग रिटायर होते हैं उससे ज्यादा लिये हैं टेक्निशन का है तो टेक्निशन का जो एप्रिल के आसपास एप्रिल से पहले निकल आएगा क्योंकि हम लोग वो प्रोक्राइफ को बहुति करना जाते थे मरना नॉम्ल प्रोसेस में एप्रिल में इकलता टैक्निशन एस्टिमेट बन-बन की निकलता है ना फिर हरे के लिए अलग लग बनता है अभी डेल लाख लोकों को जॉब दिया आप सोचे उस एक्जाम की कॉम्पलेक्सिटी पांसो से ज्यादा शहर कितनी शिफ्टे हैं अजार से ज्यादा शिफ्टे हैं पंदरा लैंग्विजेज एक के करोर लोग अप्रिकेशन कहीं पे कोई कंपलेंट आई जीरो कंपलेंट कहीं पे कोई पेपर लीग जीरो पेपर लीग कंप्रीट वन आई तो एक उस चीज को भी तो देखो